बच्चों, आज पढ़ते हैं भोजस्योदार्यम पाठ। तो जिसके पास पुस्तक है, अपनी पुस्तक खोल लीजिए और यदि किसी के पास अब तक पुस्तक नहीं हो तो मैंने कोशिश की है कि स्क्रीन पर आपको पाठ अच्छी तरह दिख जाए। तो जो भी मैं शब्दार्थ बताऊंगी और इसका अनुवाद बताऊंगी, आप ध्यान से सुनिए। ततः कदाचित् द्वारपालः आगत्य महाराजं भोजं प्राह। तब कभी द्वारपाल आकर महाराज भोज से बोला, देव कोपीनोवशेषो विद्वान द्वारि वर्तते। हे देव, लंगोटी मात्र शेष विद्वान दरवाजे पर है। राजा प्रवेशाय इति प्राह। राजा प्रवेश कराओ, इस प्रकार बोला। ततः प्रविष्टः सह कवि भोजम अवलोक्य। तब प्रवेश करके वह कवि भोज को अवलोक्य मतलब देखकर, अद्य मे दारिद्र्य नाशो भविष्यति, आज मेरी दरिद्रता का नाश हो जाएगा। दरिद्रता मतलब गरीबी। इति मत्वा, ऐसा मत्वा मतलब मानकर, तुष्टो हर्षाश्रूणि मुमोच, संतुष्ट होकर हर्ष के आंसू गिराने लगा। राजा तमावलोक्य प्राह, राजा उसे देखकर बोला, कवे किम रोदसी इति, हे कवि क्यों रोते हो? ततः कविराह, तब कवि बोला, राजन आकर्ण्य मद गृह स्थितम, हे राजन मेरे घर की स्थिति को आकर्ण्य मतलब सुनिए। अब ये श्लोक आप ध्यानपूर्वक देखिए। अये लजानुचै पथि वचनम आकर्ण्य गृहिणी शिशौ कर्णौ यत्नात् सुपितवती दीनवदना मयि क्षीणोपाये यद कृतं दृशाश्रुबहुले तदन्तं शल्यं मे त्वमसि पुनरुद्धुमुचितः। पहले हम शब्दों का अर्थ देखते हैं। आए मतलब अरे, लजा मतलब लावा या खील जिन्हें कहते हैं, उच्चई मतलब ऊंचे स्वर में, पथि मार्ग में, वचनम वचन, आकर्ण्य मतलब सुनकर, ग्रहणी मतलब स्त्री, शिशौ बच्चों के, कर्णों मतलब कानों को, यत्नात् मतलब यत्नपूर्वक, सुपितवती मतलब बंद करती हुई, दीन वदना दुखी मुख वाली, मई मतलब मेरी, क्षीणोपाय मतलब उपायहीन, यद कृता मतलब जैसे कि, दृशा मतलब दृष्टि, अश्रु बहुले आंसुओं से भरी हुई, तदंतः शल्यम, तदंतः मतलब उस, शल्यम मतलब कांटे को, मे मतलब मेरे, त्वमसि मतलब आप ही, पुनरुद्धुतुम उचितः मतलब निकालने में समर्थ हैं। अब इसका अर्थ देखते हैं।
अरे लावा ले लो, इस प्रकार उच्च स्वर में मार्ग में ऐसे वचनों को सुनकर ऊँचे स्वर में कि अरे लावा ले लो। मेरी दीन मुख वाली स्त्री ने या पत्नी ने बच्चों के कानों को यत्नपूर्वक या बलपूर्वक अच्छी प्रकार बंद करती हुई, जैसे उसकी पत्नी ने मार्ग में ऊँचे स्वर में सुना कि लावा ले लो, वो अपने बच्चों के कानों को अच्छी प्रकार बंद कर देती है ताकि बच्चे न सुन सकें कि लावा वाला आया है, नहीं तो वो फिर इतने पैसे नहीं थे कि उन बच्चों को वो लावा दे सके। तो क्या करती है कि ऊँचे स्वर में अरे लावा ले लो, इस प्रकार मार्ग में बचनों को सुनकर दीन मुख वाली मेरी पत्नी ने बच्चों के कानों को यत्नपूर्वक अच्छी प्रकार बंद करती हुई मुझ उपायहीन की ओर आंसुओं से भीगी हुई जिस प्रकार की दृष्टि की, तदंतम शल्यम में मेरे उस कांटे को, अर्थात अपनी पत्नी के आंसुओं से भीगी हुई दृष्टि से उस कवि के हृदय में जो कांटा चुभा, तो मेरे उस कांटे को आप ही निकालने में समर्थ हो। राजा शिव शिव इति उदीर्यन् प्रत्यक्षरं लक्ष्यं दत्त्वा प्राह। राजा शिव शिव इस प्रकार कहते हुए प्रत्येक अक्षर पर लाख ब्रैकेट में लिखिएगा स्वर्ण मुद्राएँ। उस समय मुद्रा जो चलती थी स्वर्ण मुद्रा चलती थी, तो लाख ब्रैकेट में स्वर्ण मुद्रा देकर प्राह बोला, त्वरितम गच्छ गेहम, तुरंत घर जाओ, या शीघ्र, त्वरितम मतलब शीघ्र, शीघ्र ही घर जाओ, त्वद गृहिणी खिन्ना वर्तते, तुम्हारी पत्नी दुखी है। अन्यदा भोजा श्री महेश्वरम नमितुम शिवालयम अगच्छत। दूसरे दिन भोज श्री महेश्वर अर्थात शिवजी को प्रणाम करने के लिए शिवालय गए। तदा कोऽपि ब्राह्मणा राजनम शिव सन्निधानो प्राह। तब कोई ब्राह्मण राजा से शिव के समीप बोला, देव। अब क्या बोला ब्राह्मण, ये हम अगली कक्षा में पढ़ेंगे।